नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों, आज हमने बास ट्रेवल का एक सर्किट डायग्राम बनाएंगे। यहाँ पर आपने बहुत से रेडियो और एफएम के अंदर देखा होगा, ये देखिए इस तरीके से बेस ट्रेवल और हमारा volume control लगा होता है, लेकिन इसमें कोई भी बास ट्रेवल नहीं होता। सर्किट इसके अंदर बहुत कम लगाए जाते हैं, रजिस्टेंस और हमारे जो पीएफ लगा के यहाँ पर बास ट्रेवल को बना दिया जाता है। तो यहाँ पर मैंने डायग्राम के अंदर एक ब्लूटूथ मॉड्यूल को बना दिया है, जो हमारा इस तरीके से यहाँ इस तरीके से लगा हुआ है, जिसके अंदर हमें लेफ्ट ग्राउंड और राइट ऑडियो मिलती है, जो हम अपने volume control पे वायरिंग करके इसको जो है चलाते हैं। और यहाँ पर हमें पाँच वोल्ट देना होता है, जो हमारा कार्ड ऑन हो जाता है। यहाँ पर मैंने एक amplifier board बनाया है डायग्राम के अंदर, जिसके अंदर हमें लेफ्ट राइट और ग्राउंड ऑडियो जब देते हैं तो हमारा amplifier board जो है वो चालू हो जाता है। अब यहाँ पर मैंने तीन volume control बनाए हैं, जो हमारे बेस, ट्रेबल और वॉल्यूम है, जो हमारा इस तरीके से होता है थ्री पिन। तो थ्री पिन मैंने यहाँ पर इस तरीके से ये बनाया हुआ है। देखिए तीन पिन मैंने बना रखी है। और यहाँ पर आपने देखा ही होगा कि सर्किटों में बास, ट्रेबल, वॉल्यूम जो है तीनों काम करते हैं। अब बहुत से सर्किटों में तो बहुत सारा जो कंपोनेंट लगाए जाते हैं तब जाके वो काम करता है। और यहाँ पर जो है बहुत से सर्किट में आपने देखा होगा कि एक दो रजिस्टेंस और पीएफ लगा के जो है बास ट्रेबल को बना दिया जाता है। तो यहाँ पर जो मैं कनेक्शन आपको बताऊंगा वो होंगे हमारे मोनो कनेक्शन। और यहाँ पर आप अगर स्टूडियो कनेक्शन करना चाहते हैं तो आपको ये volume control को छः लगाने पड़ेंगे, तीन आपको एक मोनो में लगाने पड़ेंगे और तीन आपको एक मोनो के अंदर लगाने पड़ेंगे। अब यहाँ पर चलते हैं इसकी वायरिंग की तरफ कि इसका जो वायरिंग है वो किस तरीके से होगा। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि हमारा जो ब्लूटूथ किट जो है उसमें फाइव वोल्ट देने के लिए किसी भी amplifier में आपने देखा होगा तो वहाँ पर जो फाइव वोल्ट हम देते हैं वो हम देते हैं seven eight zero five I C. जो हमारी seven eight zero five I C होती है, जो रेगुलेटर आईसी होती है, उससे हम इस कार्ड को ऑन कर लेते हैं। तो ये कनेक्शन तो हो गए हमारे अलग, इससे हमारा volume control का कोई भी लेना देना नहीं है। हमें सिर्फ आउटपुट चाहिए यहाँ जो कार्ड से निकलती है, और जो वो इनपुट चाहिए जो हमारे बोर्ड में जाएगी। और यहाँ पर हमारे हो गए ये तीन volume control जो हमारे पोसेंटोमीटर हैं, जो हमारे वेरिएबल रेजिस्टेंस है। अब यहाँ पर देखिए ये जो हमारा बेस है, अब बेस की जो बीच वाली पिन है इस पे हम एक लगाएंगे रेजिस्टेंस। ये मैंने एक रेजिस्टेंस लगा दिया, रेजिस्टेंस है हमारा वन के। यहाँ पर मैंने वन के का रेजिस्टेंस लगा दिया और ये हो गया हमारा ट्रेबल। ट्रेबल की बीच वाली पिन पे मैंने एक लगा दिया यहाँ पर पीएफ, और पीएफ को यहाँ कनेक्ट कर दिया। पीएफ हमारा कौन सा है, पीएफ है हमारा एक सौ चार।
104 पीएफ यहाँ लगा दिया। अब यहाँ पर जब ये दोनों पीएफ कनेक्ट हो गए और ये हमारे रेजिस्टेंस और जो पीएफ है वो कनेक्ट हो गए, कनेक्ट होने के बाद यहाँ पर देखिए दोनों की जो बेस और ट्रेबल है उसकी बीच वाली पिन कंप्लीट हो गई। अब बीच वाली पिन से हम यहाँ से एक वायर लेंगे, यानी कि दोनों जब हमने इनको दोनों को शॉर्ट करा है रेजिस्टेंस और पीएफ को, यहाँ से एक वायर लेंगे और वायर लेके सीधा हम वॉल्यूम कंट्रोल की पिन नंबर वन पे इसे लगा देंगे। तो हमारी वॉल्यूम कंट्रोल की जो पिन नंबर वन है वो कंप्लीट हो गई। अब कंप्लीट होने के बाद यहाँ पर देखिए ट्रेबल है। अब ट्रेबल तब हमारा काम करेगा जब हम इसको यहाँ पर पिन नंबर थ्री पे एक ग्राउंड पॉइंट लगाएंगे। तो ग्राउंड पॉइंट हम कहाँ से लेंगे, यहाँ से लेकर हम वॉल्यूम कंट्रोल के पिन नंबर थ्री पे लगा देंगे। तो ये हो गया हमारा ट्रेबल कंप्लीट। अब ट्रेबल हमारा पूरा काम करेगा क्योंकि इसको यहाँ पर जो है वॉल्यूम कंट्रोल से पिन नंबर वन से इसे इनपुट भी मिल गया और ग्राउंड भी लग गया, तो ये हमारा काम करेगा। अभी हमारा बेस काम नहीं करेगा। बेस के लिए हम क्या करेंगे कि ब्लूटूथ किट से या तो राइट से एक पॉइंट लेंगे या लेफ्ट से लेंगे। तो मैं यहाँ लेफ्ट से एक वायर लेके इसे कनेक्ट कर देता हूँ बेस के पिन नंबर वन पे। तो यहाँ पर अब जब ऑडियो इन इसके अंदर जब जाएगा वो बेस पे, तो जब हम बेस को धीरे धीरे बढ़ाएंगे तो ये कनेक्ट होके सीधा वॉल्यूम कंट्रोल के इनपुट पे देगा और हमारा वॉल्यूम कंट्रोल भी काम करेगा, बेस भी काम करेगा और ट्रेबल भी काम करेगा। अब यहाँ पर देखिए जब हमारे ये कंप्लीट हो गए, तो कंप्लीट होने के बाद अब हम यहाँ क्या करेंगे कि यहाँ पर जो है अब देखिए ये जो यहाँ पर ग्राउंड पॉइंट है ये भी हमें लगाना पड़ेगा क्योंकि तभी हमारा ऑडियो जो सेक्शन है इसके अंदर काम करेगा। तो ये हम क्या करेंगे, ये ग्राउंड वाला पॉइंट जो है ये सीधा हम लेके ये लगाएंगे हम इसके ऊपर, जो वॉल्यूम कंट्रोल का जो हमारा पिन नंबर थ्री है। और ये वॉल्यूम कंट्रोल मैंने इस तरीके से डायग्राम पे बनाया हुआ है, तो आप देख सकते हैं पिन नंबर वन टू थ्री इस तरीके से ये बनी हुई है। तो हमारे यहाँ पर जो है बीटी किट के कनेक्शन कंप्लीट हो गए। अब यहाँ पर आर वाला मैंने कनेक्शन इसलिए नहीं लिया है क्योंकि ये जो हमारा वॉल्यूम कंट्रोल है ये मोनो है, यानी कि मैंने तीन लिए हैं। अगर आपको एक कनेक्शन यहाँ पर तीन वॉल्यूम कंट्रोल और लगाने होंगे तब जाके आपका जो है एक दूसरा कनेक्शन होगा। तो अभी यहाँ से हमने लेफ्ट लिया है, राइट वाला हमारा खाली है ब्लूटूथ किट में। अगर आपको एक यहाँ पर जो है एक मोनो जो सर्किट है वो बनाना है तो आपको तीन वॉल्यूम कंट्रोल और लेने होंगे और इसी तरीके से ही कनेक्शन करने होंगे। अभी यहाँ पर अब कनेक्शन किसके बचे, हमारा जो amplifier board जो लगा हुआ है, क्योंकि अब जब यहाँ बास ट्रेबल काम करेगा तो जब हम वॉल्यूम कंट्रोल को बढ़ाएंगे तो हम किसी भी बोर्ड के अंदर उसको देंगे। अब बोर्ड के अंदर देने के लिए क्या करेंगे, जो हमारा वॉल्यूम कंट्रोल का पिन नंबर बीच का है, इसके अंदर जो पिन नंबर टू है, तो वो वाला जो हम लगाएँगे, वो लगाएँगे एल पे। ये देखिए, अब ये तो हमारा यहाँ चला गया जो वॉल्यूम कंट्रोल का पिन नंबर टू का है। अब इसको हमें एक नेगेटिव पॉइंट भी देना है, यानी कि ग्राउंड पॉइंट। तो ग्राउंड पॉइंट हम कहाँ से देंगे? ये सीधा हमारा इस वाले पे कनेक्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से देखना आप, आपने कि मोनो जो कनेक्शन है वो हमने पूरा कंप्लीट कर दिया। अब मोनो कनेक्शन पूरा कंप्लीट हो गया। देखिए यहाँ से हमने ब्लूटूथ किट से भी कनेक्शन ले लिया, amplifier को भी दे दिया। आप देखिए यहाँ से भी आर बचा हुआ है, यहाँ से भी आर बचा हुआ है। अब जब आप इसी तरीके से तीन वॉल्यूम कंट्रोल और लगा दोगे तो वो भी आपका काम करेगा और डबल पे काम करेगा। अभी ये मैंने आपको मोनो दिखाया सिंगल के अंदर, तो एक रजिस्टेंस और पीएफ फिर उसके अंदर भी लगेगा। और यहाँ पर जो हमारा ये एफएम है जो इस समय काम कर रहा है, उसमें सिर्फ इसी तरीके से कनेक्शन हुए हैं। इसमें एक बासठ तिरासी का बोर्ड लगाया गया है, उसके अंदर इस तरीके से मोनो कनेक्शन दिया है, एक हमारा ब्लूटूथ किट लगाया गया है। लेकिन इस एफएम के अंदर क्या कर देते हैं कि इन दोनों को शॉर्टिंग कर देते हैं, आर को भी और एल को भी, दोनों को शॉर्टिंग कर देते हैं, तो दोनों का ऑडियो जो है वॉल्यूम कंट्रोल पे जाता रहता है। अब यहाँ पर अगर आप दूसरा सर्किट इस तरीके से वॉल्यूम कंट्रोल का बनाएंगे तो दूसरा सर्किट के लिए आपको ग्राउंड यहाँ से लेना होगा। ये हमारा ग्राउंड है और ये हमारा हो गया आर. क्योंकि बहुत से भाई ये कहते हैं कि सर अगर हम इसमें दूसरा सर्किट अब इस वॉल्यूम कंट्रोल का ऐड करेंगे तो पिन तो यहाँ पर एक ही बचा हुआ है, तो दूसरा ग्राउंड कहाँ से लेंगे? तो दूसरा ग्राउंड भी आप उसी पे से लेंगे जो पहला आपने दूसरे वाले बोर्ड में लगाया है। क्योंकि जो ग्राउंड पॉइंट होता है वो सब कॉमन होता है, वो आप सारे ही ग्राउंड पे भी कनेक्ट कर सकते हैं, उससे कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा। यहाँ तक कि ये वाला जो आपका ग्राउंड पॉइंट है, अगर आप ये वाला आप यहाँ पर ब्लूटूथ किट के पाँच वोल्ट के ग्राउंड पे भी कनेक्ट कर देंगे तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। इससे बल्कि आपका जो सर्किट है और बढ़िया हो जाएगा, क्योंकि इससे क्या होगा, जो आपका सर्किट है अगर उसके अंदर कोई हल्का फुल्का हमिंग है तो वो ख़त्म हो जाएगी, कोई भी हमिंग उसके अंदर नहीं रहेगी। और आपको फिर भी लग रहा है कि इसके अंदर कोई हमिंग है और ज़्यादा आ रही है, तो आप सीधा क्या करेंगे, एक वायर, कोई मोटा सा वायर लेंगे और वो वायर उठा के डायरेक्ट जो है ये जो नेगेटिव पॉइंट है इसको यहाँ से एक मोटा वायर लेके सीधा जो हमारा amplifier का बोर्ड है उसमें कोई नेगेटिव पॉइंट बना हुआ है जिसमें प्रिंट बहुत ज़्यादा है, वहाँ पर जाके आप कनेक्शन कर देंगे तो आपका जो है हमिंग का जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगा। क्योंकि बास्ट, मैंने बहुत से भाइयों को सुना है कि सर जैसे ही हम कोई बास ट्रेबल को ऐड करते हैं उसमें बोर्ड में हमिंग आना चालू हो जाता है। वो हमिंग आता है ग्राउंड पॉइंट से। आपका जो प्रॉपर है वो नेगेटिव पॉइंट जो है वो नहीं लगा होता है बोर्ड में और amplifier में। अगर वो सारे एक ही जगह कॉमन रहेंगे, शॉर्टिंग रहेंगे, तो कभी भी हमिंग प्रॉब्लम नहीं आएगा। अब बहुत से भाई क्या करते हैं कि ये ग्राउंड यहाँ लगा दिया और दूसरा जब इसका इनपुट का ग्राउंड दिया वो दूसरे प्रिंट पे लगा दिया, यानी कि सारे प्रिंट अलग-अलग कर देते हैं, तो उससे जो है हमिंग प्रॉब्लम बनती है। तो दोस्तों मेरी ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल के आइकन को ज़रूर दबाना। मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।